नमस्कार स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों के लिए Bayes Theorem लेके आया हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा what is Bayes Theorem और फिर मैं आपको निकालना बताऊंगा कि किस तरीके से हम इसको निकालते हैं, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो Bayes Theorem is one of the most popular machine learning concept that help to calculate the probability of occurring one event with uncertain knowledge while other one has already occurred. <clears throat> ये Bayes Theorem हमने इलेवेंथ क्लास के मैथमेटिक्स में भी पढ़ा है, वही सेम चीज़ है। इसके अंदर हम प्रोबेबिलिटी कंडीशंस को प्रूव करते हैं। प्रोबेबिलिटी की इस थ्योरम के थ्रू हम क्या करते हैं, डिराइव्ड प्रोडक्ट रूल्स होते हैं, उनसे हम कंडीशनल प्रोबेबिलिटी की जो इवेंट्स होते हैं उनको हम प्रूव करते हैं। इसके अंदर Bayes theorem can be derived using the product rule and conditional probability of event X with known as event Y. <clears throat> जब मैं आप लोगों को ये चीज़ बताऊं, मैं आपको प्रूव भी करके बताऊंगा इसके अंदर। According to product rule we can express the probability of event X with known as event Y as follow. अब इसको probability of X, probability of X summation of Y equal to P X given that Y, ये जो आपका ये जो दे रखा है ये क्या है, given that, given that, given that Y into probability of Y. Equation है। दूसरी इक्वेशन है further probability of event Y with known as event X, जिसके अंदर मैं आपको एक एक चीज समझाऊंगा। इसके अंदर क्या है, probability of X summation Y equal to probability of Y given that X into probability of X. ये दो आपकी इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू। अब इन सारी इक्वेशन को लेकर के हमारा एक फॉर्मूला बनता है, उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा। ये, ये मेरा फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला क्या है, mathematical Bayes theorem can be expressed by the combining both equation right hand side as well as left hand side. तो इससे जो हमारा फॉर्मूला बनके तैयार होता है उसके बारे में मैं बताता हूँ, इसे कैसे बनता है उस चीज़ को भी मैं बताऊंगा। तो ये जो है probability of X given that Y, इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पोस्टियर।
क्या बोलते हैं? पोस्टियर। अब ये जो है इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है लिकलीहुड या लाइकहुड इसको। और इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है प्रायर। क्या बोला जाता है? प्रायर प्रोबेबिलिटी, प्रायर प्रोबेबिलिटी। और इसको क्या बोला जाता है? इसको मार्जिनल, मार्जिनल। ये आपका पर्टिकुलर फॉर्मूला होता है जिसके अंदर जो आपका दिया हुआ है P probability of X given that Y, ये क्या कहलाता है? पोस्टियर प्रोबेबिलिटी कहलाता है, जिसको हमें पर्टिकुलर कैलकुलेट करने के लिए यूज में लेते हैं, जिससे हम डिफाइन करते हैं, हैं updated probability after considering the evidence. और एक होता है P probability of Y given that X is called likelihood. This is the probability of evidence when the hypothesis is true. अगर कंडीशन को क्या होता है वो ट्रू करता है तो। दूसरी इसी चीज़ के अंदर हम इस फॉर्मूले के साथ साथ में देख लेते हैं। तीसरा होता है पी एक्स, जो मेरे फॉर्मूले के अंदर दिया हुआ है, ये फॉर्मूले के अंदर दिया हुआ है पी एक्स, इसको क्या बोलते हैं? प्रायर प्रोबेबिलिटी। इसको क्या बोलते हैं हम? प्रायर प्रोबेबिलिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Prior probability of hypothesis before the considering the evidence. और एक होता है P probability of Y is called marginal probability, it is defined as the probability of evidence under the consideration. अब इसको हम जब सॉल्व करते हैं तो किस तरीके से करते हैं उसका एक मैथमेटिकल फॉर्मूला बता रहा हूं मैं। इसके अंदर जब हम पर्टिकुलर इसका थ्योरम को प्रूव करते हैं तो हमारे सामने मैंने बताया आपको, ये आपका फॉर्मूला है probability of A given that B equal to probability of B given that A into probability of A upon probability of B। जहां probability of A given that B ये क्या पोस्टियर प्रोबेबिलिटी का काम करती है। यहाँ पर दूसरी चीज जब मैं बात करता हूँ probability of B given that A ये लिकलीहुड का काम करता है, और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ये प्रायर प्रोबेबिलिटी का, पोस्टियर प्रोबेबिलिटी का काम करता, प्रायर का काम करता है, और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी ये मार्जिनल का काम करता है। अब इसके अंदर जब हम ये सारी चीज़ है तो हमारे पास में नॉर्मली कुछ चीज़ें हैं। पहला हमारे पास में पॉइंट, दो पॉइंट्स होते हैं। Probability of A given that B equal to probability of A intersection B upon probability of B. ये अब दूसरी चीज होती है probability of B given that A equal to probability of B intersection A upon P A. अब इन ची-, इस चीज से एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी क्रिएट होती है। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है, left hand side equal to right hand side. जो राइट हैंड साइड के साथ में ये चीज़ें हैं उसको कंडीशन को जब मैं इसी चीज़ को क्या करूँगा, मैं यहाँ से आपको करके बताता हूँ। जब इसी फॉर्मूले के अंदर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी जब मैं क्रिएट कर रहा हूँ तो ये, अ, probability of A given that B equal to probability of A intersection B upon probability of B ये है। तो इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, इसको यहाँ से कट कर रहा हूँ और मैं कहाँ पर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी के अंदर इसको यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, इसको यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, इसी क्रम में इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ और इक्वल टू क्या probability of A intersection B हो जाएगा। सेकंड कंडीशन भी यही है, probability of B given that A equal to probability of B intersection A upon probability of A, where जहां पर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी होगी तो ये ऐसा का ऐसा एज इट इज आ रहा है, probability of B given that A into इसको उठा करके इसके साथ में मल्टीप्लाई कर दूंगा, probability of A equal to probability of B intersection A, B intersection A. यही चीज मैंने आगे देखो इस फॉर्मूले में है, probability of A intersection B equal to probability of A given that B into probability of B. दूसरी चीज यही चीज है, probability of B given that A into probability of A, ये का ये एज इट इज ये फॉर्मूला आपके सामने है, ये फॉर्मूला क्रिएट हो जाता है। अब इसी फॉर्मूले से मैं क्या करता हूँ, वो जो मैंने सबसे पहले ऊपर लिखा था ये formula probability of A given that B equal to probability of B given that A into probability of A upon probability of B, इसको भी मैं एज इट इज यहाँ पर लेके आ जाता हूँ। इस फॉर्मूले को मैंने एज इट इज यहाँ पर लेके आ गया, एज इट इज यहाँ पर लेके जब मैं आ गया, अब इसी फॉर्मूले बेस्ड में एक आपको एग्जाम्पल देकर के बताता हूँ। एग्जाम्पल के थ्रू जब हम बात करते हैं, सपोज आपको एक एग्जाम्पल दे दे, उसके अंदर प्रोबेबिलिटी किंग और फेस की प्रोबेबिलिटी पूछ ले आपसे, किंग और फेस की प्रोबेबिलिटी पूछ ले, किंग और फेस की प्रोबेबिलिटी पूछ ले, तो मेरे पास में फॉर्मूला क्या है, किंग और फेस की प्रोबेबिलिटी ये है, ए, ए को मैं क्या ले लूँगा, ए को मैं ले लूँगा किंग और फेस की प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पर मेरे पास में क्या है, मेरे पास ये हो गया, ए क्या हो जाएगा, ए एक किंग हो जाएगा और बी क्या हो जाएगा, फेस। इन दोनों की मेरे को क्या करना है, प्रोबेबिलिटी क्रिएट करनी है। जब मुझे इन दोनों की प्रोबेबिलिटी क्रिएट करनी है तो मुझे करना क्या है, इसके अंदर मैं इसी चीज़ को रखूँगा कि probability of face given that king into probability of king upon probability of face. इस फॉर्मूले के अंदर इसको फिट कर दूंगा। फॉर्मूले के अंदर फिट करने के बाद में मैं सबसे पहले बात करता हूँ किंग और फेस, इन सब चीज़ों की बात करूंगा। तो जो कार्ड्स होते हैं, ताश के पत्ते होते हैं, वो ब-, कितने होते हैं, बावन पत्ते होते हैं। अब इन बावन पत्तों में से इनकी क्या करनी है, मुझे प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। इन बावन पत्तों में से ही इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो इसके अंदर मैं क्या करूंगा कि जो किंग है, जो किंग है वो फेस, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, वन हो सकती है। क्यों? क्योंकि बावन पत्तों में से जो बावन पत्ते हैं उनमें से एक कोई क्या काम कर, जो फेस है उनमें से एक कोई किंग है, पक्की बात है। अब फेस कितने हो सकते हैं, ट्वेल्व हो सकते हैं, एक किंग हो स-, चार किंग होते हैं, चार जोकर होते हैं और चार फेस होते हैं। टोटल कितने होते हैं, बारह होते हैं। तो फेस कितने होते हैं, बारह होते हैं। और किंग कितना होता है, किंग एक होता है, फेस बारह होते हैं कार्ड्स के पत्तों में। तो उसी तरीके से वो प्रोबेबिलिटी देख रहे हैं हम कि जो फेस है, जो उनमें प्रोबेबिलिटी किंग की कितनी है, वन है, तो मैंने वही रख दी, क्या रख दी, वही प्रोबेबिलिटी रख दी वन, वन बारह पत्तों में से। अब इनटू, इनटू में क्या है, किंग। अब किंग निकालना हमें, तो किंग के लिए क्या करना है मुझे, किंग के लिए मुझे करना है कि फेस कितने हैं मेरी, यहाँ पर बारह हैं और टोटल पत्ते कितने हैं, बावन हैं। बावन में से जो प्रोबेबिलिटी लेके चाह रहा हूं तो किंग की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है, चार। कितनी होती है, चार। तो ये बावन पत्तों में से चार किंग की प्रोबेबिलिटी है, तो मैं कितना क्या करूंगा, four upon fifty two upon face कितने हैं, फेस ट्वेल्व हैं, कितने, फिफ्टी टू कार्ड्स में से, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, ट्वेल्व अपॉन फिफ्टी टू। इनको सॉल्व करेंगे तो इसको one upon thirteen, one into one upon thirteen upon three, three upon thirteen, ये आ जाएगा आपके सामने निकल के कि। अब इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इस चीज़ को जब मैं सॉल्व करूँगा, सॉल्व करूँगा तो मेरे सामने क्या आ जाएगा, वन अपॉन थर्टीन, क्या आ जाएगा, वन अपॉन थर्टीन।
सॉरी वन अपॉन थ्री। इसका कार्ड्स की प्रोबेबिलिटी कितना आ जाएगी, one upon three. One probability किसकी होगी, किंग की होगी, फेस की कितनी होगी, थ्री होगी। अब इसी तरीके से इस चीज़ के साथ में जब मैं इसको कंडीशनल प्रूव करता हूँ तो इसके साथ में जो प्रोबेबिलिटी है, मैंने बताया था आप लोगों को, ये probability of A given that B, जिसको हम क्या बोलते हैं नॉर्मल भाषा में हाइपोथेसिस बोलते हैं। ए को क्या बोलते हैं, हाइपोथेसिस बोलते हैं, बी को क्या बोलते हैं, एविडेंस बोलते हैं। तो इसके अंदर जो हमें गिवन डेटा होता है उसके बिहाफ पे हम एविडेंस कैलकुलेट करते हैं, और जब इसका फॉर्मूला हम लिखते हैं तो ये होता है probability of evidence given that hypothesis into probability of hypothesis upon probability of evidence. ये इस तरीके से हम हमारी Bayes Theorem को कैलकुलेट करते हैं। तो अब अगर आपको अच्छा लगा लेक्चर तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने कर लिया तो किसी दूसरे के डिवाइस से भी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्रिप्शन मैटर करता है। नमस्कार।